तो बस्तर में, बस्तर के अंदरूनी इलाकों में जब भी मैं रिपोर्टिंग करता हूँ अलग अलग तस्वीरों को दिखाने की जब कोशिश करता हूँ तो बार बार मेरे दर्शकों का कहना रहता है कि सर, बस्तर के अंदरूनी इलाकों के शिक्षा की स्थिति दिखाइए। तो आज मैं सोचा कि एक शिक्षा की स्थिति और यहाँ के बच्चे किस तरह से पढ़ रहे हैं, सरकार क्या कोशिश कर रही है और कोशिश कहाँ तक सफल हो पा रही है, और इस सारी व्यवस्थाओं के बीच में कहीं क्या कोई भ्रष्टाचार हो रहा है और क्या हकीकत है, इस पे बातचीत कर लेते हैं। नमस्कार, मैं विकास तिवारी हूं और आप Bastar Talkies देख रहे हैं। इस वक्त मैं कोलेंग गांव में हूं। कोलेंग, इस गांव को कभी नक्सलियों की राजधानी कहा जाता था और धीरे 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 नक्सलवाद अब यहाँ से बैकफुट पर है। यहाँ आना ऐसा लगता था कि आपने एक नहीं कई जंग जीती हो अगर आप कोलेंग पहुँच गए, क्योंकि नक्सलियों की राजधानी थी। लेकिन आप यकीन माने, हमारे साथ हमारे प्रिय मित्र और बड़े भाई हैं जुल्फ़िकार जी, वो रायपुर से एनडीटीवी के लिए रिपोर्टिंग करने आए तो उनको घुमाने के लिए कोलेंग पहुँचे और उनको पता ही नहीं चला कब कोलेंग आ गए। आने के बाद जब मैंने उनको बताया कि नक्सलियों की राजधानी हुआ करती थी तो वो अभी भी विश्वास नहीं कर रहे हैं, क्योंकि नक्सलियों की राजधानी में कोई इतनी आसानी से पहुंच कैसे सकता है। यहाँ आए तो देखे कि कुछ बच्चे खाना खा रहे थे और एक आश्रम नुमा कुछ बना हुआ है। बच्चों से बातचीत हुई, बहुत सारी चीज़ें निकल कर आई, तो मुझे लगा शिक्षा पे आज बातचीत हो जाए। सबसे पहले बताऊं कि पोटा केबिन है और यहाँ पोटा केबिन के लिए सामने नाली बनी हुई है और एक बड़ा सा गेट लगा हुआ है और ये काम काफ़ी दिनों से रुका हुआ है। यहाँ की क्या वास्तविक स्थिति है वो बताने के लिए बली दादा हैं जो यहाँ पे चपरासी हैं ना। दादा दादा, काम रुका कब से है?
जी सर। ये सर करीब करीब दीपावली समय से है।
तब से रुका ही है आप बता रहे थे कि बच्चे लोग गिर भी गए थे वहाँ से आते।
जी। जी जी जी। उतना समय थोड़ा बरसात भी हो रहा था सर।
संतोष, थोड़ा वहाँ जाके दिखा दो क्या स्थिति जहाँ बच्चे गिर गए थे।
और
हाँ।
इधर आना आना और जाने के लिए भी ना थोड़ा कठिनाई हो रहा था तो फिसल के गिर भी गए हैं।
हम्म हम्म अच्छा, तो उसके बाद ये व्यवस्था आप बनाए हो क्या?
जी और जी जी जी।
हम्म
मैं और अधीक्षक अपना श्री रजू नेता वो दोनों मिलकर उसको डालें और थोड़ा सा यहाँ रास्ता बनाए हैं।
हम्म अच्छा, तो ये सबसे पहले आश्रम में घुसने की व्यवस्था जिसमें जो ठेकेदार के द्वारा दीपावली से काम को रोक दिया गया है, तब से काम ऐसे ही रुका हुआ है और यहाँ पे कुछ बच्चों के गिर जाने की जानकारी अभी चपरासी भैया ने दी।
जी।
फिर मैं यहाँ घुसा तो दिखा कि यहाँ पे एक साइकिल स्टैंड का निर्माण किया गया है। छः लाख तेरह हज़ार रुपये में इसका निर्माण किया गया है। बताया जा रहा है कि इसको सचिव बनाए हैं गांव के ही। क्या नाम है सचिव का?
सोनू राम कश्यप है सर।
सोनू राम कश्यप जी हैं जो सचिव हैं, जिन्होंने इस साइकिल स्टैंड का निर्माण किया है और वो जो है सचिव उसके साथ साथ ठेकेदार भी हो गए। कुछ बच्चे हैं, कुछ बच्चे छुट्टियों पे चले गए और मैं सोचा कि इन बच्चों से भी बातचीत करें और बली दादा से भी बातचीत करें।
जी सर।
मैं आपको दिखाऊं कि ये पोटा केबिन है। बांस की चटाइयों से जब बस्तर के अंदरूनी इलाकों में नक्सलियों के द्वारा तमाम आश्रम और स्कूलों को तोड़ा जाने लगा, क्योंकि सलवा जुडूम के समय जब स्कूलों में और आश्रमों में फोर्स आकर ठहरने लगी तो नक्सलियों के द्वारा उन आश्रमों को तोड़ दिया जाता था। तब वैकल्पिक व्यवस्था के तौर पर सरकार ने पोटा केबिन की स्थापना की, जिसमें बांस की चटाइयों से एक इस तरह से कमरा नुमा आश्रम बनाया जाए और इसमें बच्चों को रखकर, उन इलाकों के बच्चों को रखकर जो नक्सल प्रभावित क्षेत्र से हैं, उनकी पढ़ाई बदस्तूर जारी रहे, उसके लिए पोटा केबिन की व्यवस्था की गई। बच्चे भी हैं। क्या नाम है भैया आपका?
नाम मेरा इसराइल।
हाँ, नमेश।
नाम इसराइल। नाम इसराइल।
अच्छा, नाम इसराइल, इसराइल के सामने भी नाम जोड़ दियो इसलिए समझ में आया। तो कौन से गांव से हो?
जी।
कौन से गांव से हो?
मेरा गांव कसेरा से सर।
कचीर रास।
जी।
और यहाँ कौन से क्लास में पढ़ते हो?
कक्षा पाँच में पढ़ता सर।
कक्षा पाँचवीं में पढ़ते हो?
जी।
कब से पढ़ रहे हो? यहाँ कब से हो? कितना साल हो गया यहाँ पे?
जी पाँच साल सर।
अच्छा, पहली से यहीं पढ़ रहे हो।
जी।
क्या क्या मिलता है भैया आश्रम में? खाना वाना मिल रहा है?
जी।
अभी क्या, अभी क्या खाया दोपहर में?
जी।
मध्यान्ह भोजन
मध्यान्ह भोजन क्या खाए?
खाना खाया सर।
खाना तो खाए, क्या खाए लेकिन? दाल खाए?
जी।
दाल मिला?
जी।
सब्जी?
जी।
लेकिन मैं तो देखा सिर्फ सब्जी चावल खा रहे थे। आज तो दाल नहीं मिला था ना?
मिला सर।
आज मिला?
जी।
आज इनको दाल मिला। तुम भी खाया दाल?
जी।
और कौन कौन दाल खाया आज? सब। तो मैं तो सब्जी चावल देखा, वो कौन सी तस्वीर थी? तुम क्या खाए बेटा? दाल खाए?
नहीं।
नहीं खाए?
जी।
कौन बताया आपको कि दाल बोल रहा है? <laughs> अच्छा, ये, ये घर से खा के आया था?
नहीं।
हाँ, यही खाया ना? तुम दाल खाए बेटा?
नहीं।
नहीं खाए ना? हाँ, बच्चे मन के सच्चे होते हैं। <laughs> तो दादा दाल तो कोई खाया नहीं, तो लोग दाल कैसे बोल रहे हैं? दाल बनाए थे आज?
नहीं नहीं सर, ये मध्यान्ह भोजन का था।
हाँ, उसमें दाल बनाए थे?
पता नहीं, मैं भी नहीं देखा, वो मध्यान्ह भोजन वाले अलग का टीम है।
जब मैं आया तब आप उस समय जब बच्चे खाना खा रहे थे आप खड़े थे?
जी।
बच्चे सब्जी और चावल खा रहे थे?
जी सर।
तो फिर कैसे बोल रहे हो कि आप नहीं देखे?
नहीं मतलब वो मध्यान्ह भोजन का था।
बच्चे क्या खाना खा रहे हैं वो आप देख रहे थे ना?
जी सर।
आप ही तो परोस रहे थे, उसमें दाल था?
जी। वो थोड़ा था सर, लेकिन वो ख़त्म हो गया।
द-, कहाँ था?
मतलब मैं जो मैंने इसलिए फ़ोटो खींच लिया है और दर्शकों को दिखाऊँगा, झूठ मत बोलिएगा।
ख़त्म हो गया सर। जी।
उसमें दाल था, आपने बताया कि आज दाल नहीं बनाए।
नहीं मतलब थोड़ा बच गया रहा वो वाला को दे दिए थे।
हम्म। अच्छा तो जब बच्चे खा रहे थे उसमें दाल था?
जी। उतना समय नहीं था सर।
नहीं था तो बच्चे दाल कहाँ से खा लिए फिर?
जी। वो बाकी जन को पूरा और बाकी जन को नहीं पूरा।
अच्छा सबके लिए नहीं।
जी अभी फिर बनेगा सर।
अच्छा अभी रात को बनेगा।
जी जी जी, अभी।
हाँ रात को तो बनेगा।
जी।
तो बच्चे लोग को और क्या क्या देते हैं बली दादा?
सर दो हफ्ता में अंडा फिर चिकन फिर सेमी मूली लौकी गोभी बरबट्टी बैंगन आलू।
हम्म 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 हम्म। ये तो पूरा ग्यारह बारह प्रकार का सब्ज़ी गिना दिया।
जी जी जी।
और क्या क्या देना रहता है? मेनू कार्ड रहता है। मैं सुना हूँ कि शिक्षा विभाग ने जो है ऐसे जो बच्चे जो आश्रम में रहते हैं उनके लिए पूरे सप्ताह का मेन्यू तैयार किया है। मतलब सोमवार को ये देना है, मंगलवार को ये देना है, बुधवार को ऐसे देना, ऐसा कुछ लिखा है ना?
उतना तो नहीं सर उसको मेरे को उतना मालूम नहीं है लेकिन एक बार मध्याह्न भोजन में मैं देखा था उसको वो भी अभी नहीं बहुत पहले मैं देखा था।
हम्म। अच्छा बहुत पहले, बहुत कभी किसी साल हाँ।
जी। मतलब तीन चार साल पहले।
क्या क्या देखे थे चार साल पहले?
उसमें अंडा था और गुड़ और कुछ तो देने का था और दाल सब्ज़ी पूड़ी वगैरह बनाने का था।
कुछ याद है क्या उसमें से? हाँ। हम्म। हम्म। तो वो सब मिलता है क्या इनको अभी? देते हैं?
नहीं मध्याह्न भोजन में ऐसा पूड़ी नहीं मिलता है सर।
पूड़ी उड़ी देते हैं? अच्छा और आपके हॉस्टल में, आश्रम में रात को क्या देना है उसका मेन्यू कार्ड नहीं है?
वो तो नहीं है सर अभी।
जो मर्ज़ी खिला दे, जितना जो बना पाए।
जी। जी जी जी। वो सब्ज़ी तो है ही सर।
हम्म। और बच्चे लोग को और क्या क्या सामान देते हैं महीना भर उपयोग करने के लिए?
अभी कोलगेट ब्रश साबुन तेल
हम्म। हम्म। कितना साबुन देते हैं
सर एक एक देते हैं।
महीना में?
नहीं सर दो हफ्ता में।
हम्म। दो हफ्ता में एक कपड़ा धोने का।
जी जी। अगर किसी के पास कमी हो गया तो फिर मांगने फिर दे देते हैं।
हम्म। अच्छा मंगने से फिर दे देते हम्म।
जी जी जी। जैसे कि मान लो एक जन का ख़त्म हो गया तो नहाने का नहीं है या तो धोने कपड़ा वगैरह धोने का नहीं है फिर वहाँ पर है तो दे देते हैं सर्फ वगैरह जो भी है दे देते हैं चादर वगैरह अच्छा से सफ़ाई रखो ऐसा बोलते हैं हम लोग।
हम्म। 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 कब से हो दादा आप यहाँ बली दादा?
मैं सर चौदह पंद्रह से हूँ।
दो हज़ार चौदह पंद्रह।
जी।
चौदह पंद्रह में तो इधर बहुत नक्सली आते जाते रहे।
लेकिन उतना समय उतना समय थोड़ा कम ही था सर।
आश्रम आते थे कि नहीं? लेकिन आते थे ना?
हाँ बोलते थे वैसे लेकिन हम लोग भी तो हाँ जी।
आपको कभी नहीं देखे। सरकारी आदमी आपको दिखेंगे भी नहीं।
जी।
लेकिन मैं सुना हूँ कि अंदरूनी इलाकों में जो आश्रम रहते हैं, नक्सली आते थे तो खाना भी खाते थे, तो यहाँ कभी हुआ क्या कोलेंग के आश्रम?
नहीं सर मैं जब से आया हूँ तब से मैं जी जी जी।
चौदह पंद्रह से जब से आप आए हो तब से ऐसा नहीं हुआ।
लेकिन एक बार सर आदमी बनाए थे लेकिन ऐसे नहीं मतलब क्या बोलते हैं आम वो टाइप का वेशभूषा टाइप का आए थे लेकिन उसको कौन बोलेगा नक्सली है क्या?
हम्म। हाँ हाँ हाँ। सही बात। हाँ सींग थोड़ी रहेगा होने टाइप का।
ये तो गाँव के लोग हैं बोला मैं अंदर घुस गया मन मन खाना खा रहा था मैं।
हम्म। हाँ फिर उन लोग खाना खाए क्या उन लोग?
वो लोग नहीं खाए वो लोग सिर्फ़ भाषण दिए
हाँ। अच्छा भाषण भी दिए।
वो लोग दिए।
कहाँ पे? आश्रम में?
नहीं सर ये मिडिल स्कूल में।
स्कूल में बच्चे लोग को भाषण दिए।
और जैसे प्रार्थना लेन समय अरे कौन है कौन नहीं बोला मैं वो गोंडी गोट में बोल रहा था।
हाँ हाँ। क्या? हाँ आपको गोंडी नहीं आता?
फिर नहीं आता ऐसा मैं तो दरबा का हूँ कहाँ से आएगा।
हम्म हम्म हम्म। हाँ सही बात है।
तो उसके बाद वो लोग चले गए ये कौन है बोला।
हम्म
बाद में देख रहा हूँ तो पोस्टर वगैरह चिपकाए थे कि पंद्रह अगस्त नहीं बना वो चौदह अगस्त का बात था।
हम्म
तो पंद्रह अगस्त नहीं बना बोल के वो कुछ कुछ लिखे थे मेरे को उतना मालूम नहीं है।
हम्म। अच्छा।
फिर हम लोग क्या करेंगे अब अब शिक्षक भी तो डरते हैं सर नहीं।
नहीं डर तो हर किसी को लगेगा भाई। तुम अब आप लोग कोई गलत बात हम्म
तो अब झंडा नहीं फहराएँगे तो वो गलत बात है। तो ठीक है जो भी होगा देखा जाएगा।
हम्म।
फिर झंडा फहरा लिए मस्त आराम से बनाए।
अच्छा फिर झंडा फहराए?
जी जी मतलब पंद्रह अगस्त जी।
ये तो मतलब सैनिकों से ज़्यादा दिलेरी वाली बात है कि नक्सली चौदह अगस्त को आके मना किए और पंद्रह अगस्त को शिक्षक आके झंडा फहरा दिए।
जी। झंडा वगैरह पूरा फहरा दिए।
बहुत बड़ी बात है।
जी।
तो लेकिन अब तो नहीं होता अब तो तिरंगा फहराया जाता है।
अब नहीं है सर अब नहीं है।
अब सब शांत है माहौल बदल गया।
जी शांत है। अब यहाँ पर कैंप भी लग गया बहुत अच्छा लग रहा है।
हम्म।
अब यहाँ के लोगों भी जागरूक हो गए और यहाँ कुछ प्रगति भी मेरे ख्याल से अच्छा ही हो रहा है।
हाँ प्रगति तो हो रहा है छः लाख रुपए में ये साइकिल स्टैंड बना है है ना?
जी जी जी। जी बहुत यहाँ सारी चीज़ है सर यहाँ लाइट आ गया मतलब बहुत अच्छा सड़क भी आ गया बहुत अच्छी मेरे को अच्छा लगा।
सचिव खुद बना रहे हैं हाँ। हम्म, नहीं लाइट तो आ गया ये तो अच्छा हुआ।
पहले तो ऐसा था कि पैदल आने के लिए भी इतना इतना गड्ढा होता था सर।
हाँ इस रोड से तो हम्म ठीक बोल रहे हो।
जी चाहे उधर से भी वही हाल था इधर से भी वही हाल उधर से भी अधीक्षक अगर जगदलपुर गया बोले कांटा गुटा बोलते हैं वहाँ पर हम लोग ना रात को दो जन जाते थे चपरासी लोग मैं और जमुलो वो क्या बोलते हैं उधर का था बारसूर साइड का उसको आठ बजे रात तक वहाँ टकते थे और बाइक को ना ढेकल के लाते थे कुछ सामान के लिए जाने से।
हम्म हम्म। पहले और अब?
जी। अभी तो रोड
अब एक तो गुरुजी वहाँ बैठे थे वो बोल रहे थे कि सब सामान ला पाना संभव नहीं है। तो जब सड़क नहीं था तब संभव नहीं था अभी भी संभव नहीं है क्या? बच्चे लोग का खाने पीने का राशन का सब सामान ला पाना।
नहीं अब तो ठीक है सर लेकिन वो
तो फिर मेनू के हिसाब से खाना क्यों नहीं खिलाते हैं बच्चों को?
अब मेनू मेरे को उतना मालूम नहीं है सर भाई
आप तो 2014 से हो आज तक आपको पता ही नहीं है बच्चे लोग के लिए मेनू क्या बना है।
नहीं फिर भी अगर
खा खाना खिलाने की ज़िम्मेदारी तो आप ही का है क्या?
जी जी लेकिन ना सामने बोर्ड अगर टंगे रहता तो सर मैं ज़्यादा नहीं पढ़ा हूँ फिर भी बारहवीं तक पढ़ा हूँ।
कहाँ तक पढ़े हो दादा? फिर भी? अरे गजब है बारहवीं पढ़े रह हाँ यहाँ लखमा दादी तो अंगूठा छाप है मंत्री हैं प्रदेश चला रहे हैं।
ठीक है ना सर।
आप बारहवीं पढ़े हो हॉस्टल नहीं चला पा रहे आपको ये नहीं पता है कि 2014 से आप यहाँ हो आपको कैसे पता नहीं दादा कि बच्चे लोग को खाना क्या देना?
नहीं सर। नहीं देखिए सर मैं साफ़ बोल रहा हूँ अगर मेनू चार्ट होगा तो हम भी तो उसको देखते।
एकदम साफ़ बोलो हाँ अच्छा लगेगा मेरे को। हम्म हम्म मेनू चार्ट है ही नहीं।
नहीं है।
मतलब अधीक्षक का लापरवाही क्यों नहीं रखे
अब पता नहीं सर कि रखे हैं कि
या क, कल इधर कलेक्टर आए थे क्या?
जी जी जी।
तो कलेक्टर यहाँ इधर सामने से ही गए क्या?
जी सामने से गए सर।
तो यहाँ रुके नहीं?
नहीं रुके सर।
हम्म, वो बाजू में वो बच्ची लोग का आश्रम है ना?
जी जी जी।
तो वहाँ पे एक तो कमांडर भी खड़ा है। किसका है वो कमांडर?
जी है सर। उसका हस्बैंड का है सर अधीक्षिका का।
अधीक्षिका के हस्बैंड का है।
जी।
तो तो नहीं रहना चाहिए अंदर नियम में। ऐसा कभी हुआ था एक बार बच्चियों के साथ?
अब
बस्तर में एक बार किसी आश्रम में बच्चियों के साथ बलात्कार हुआ था। तब से एक नियम आया कि आश्रम के बाउंड्री वॉल के अंदर में कोई भी पुरुष नहीं रहेगा, चाहे वो पुरुष कर्मचारी क्यों ना हो। तो अधीक्षिका के पति हैं, वो कमांडर भी खड़ा करते हैं।
जी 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 सर।
ठीक है, बच्चे लोग से बातचीत करते हैं। हाँ तो भैया आप दाल खाए थे, कौन सी कक्षा में हो?
कक्षा साथी जी।
सातवीं? ये तो पहली से पाँचवीं तक का है क्या?
जी।
तो अच्छा आप भी रहते हो यहाँ पे?
जी।
कौन से गांव से हो?
कांदानार मावली फरक।
कांदा करना कांदानार।
जी।
तो यहाँ कब से पढ़ रहे हो भैया?
पहले से जी।
पहले से यहीं हो? बहुत बढ़िया, अच्छा है। तो क्या क्या मिलता है आपको भी यहाँ मिलता है साबुन वाबुन?
मिलता है सर।
क्या क्या मिलता है?
साबुन पोहा
हम्म। हम्म साबुन और पोहा।
सूजी दलिया मटर।
हम्म हम्म अच्छा खाने के लिए।
जी।
हम्म आज सुबह नाश्ता में क्या किए थे?
जी।
नाश्ता में?
दलिया।
दलिया खाए थे?
जी।
अंडा कितने बार मिलता है महीना में?
जी।
अंडा?
हफ्ता में एक बार।
हर हफ्ता मिलता है?
जी।
हर हफ्ता मिलता है? हर हफ्ता अंडा खाते हो बेटा? हर हफ्ता खाते हो अंडा?
जी सर।
हर हफ्ता खाते हो? कौन से कक्षा में?
जी सर। मैं साथ ही पढ़ता हूँ सर।
तुम भी साथी में?
जी।
ये तो पहली से पाँचवीं तक का है ना पोटा केबिन? तो ये- अच्छा इनके रहने की व्यवस्था नहीं इसलिए यहाँ रहते हैं।
इसके घर में थोड़ा मजबूरी है।
जी।
नहीं नहीं मजबूरी नहीं। मैं पहले भी कैमरे के पीछे भी यही बोलता हूँ और अभी भी बोलता हूँ कि अगर हमारे देश में करोड़ों रुपए भ्रष्टाचार में फूंक दिए जा रहे हैं, छः छः लाख का साइकिल स्टैंड बना रहे हैं, तो एक बच्चा सातवीं का भी पढ़ लेगा आश्रम में रह के, तो ये अच्छी बात है। आओ अंदर से देखते हैं। बाबू तुम कहाँ से आओ? इधर आओ, तुम बड़ा एकदम सूट बूट में लग रहे हो। क्या नाम है तुम्हारा? ये क्या पहने थे? हाँ क्या नाम है?
दाऊद पुड़िया में।
दाऊद?
जी।
दाऊद?
जी।
गजब। कहाँ से हो? गांव कहाँ है?
यही है कस जी।
कोलेंग? तो ये बड़ा कहाँ पढ़ते हो?
दरबा सर।
कौन से क्लास में?
ये टेंथ।
टेंथ में हो?
जी।
तो पहले तुम यहाँ पढ़े थे क्या पोटा केबिन में?
यहाँ नहीं पढ़ा हूँ।
यहाँ स्कूल में पढ़े होगे कोलेंग में?
जी जी।
टेंथ में। तो वहीं रहते हो आश्रम में?
जी जी।
हॉस्टल में? वहाँ हॉस्टल में क्या क्या मिलता है दाऊद?
सब्जी दाल और खाना।
और क्या क्या व्यवस्था में क्या क्या मिलता है? बच्चे लोगों को क्या क्या देते हैं हॉस्टल में? मेरे को थोड़ा जानकारी कम है और छोटे बच्चे बता नहीं पा रहे हैं।
हम्म। जी अभी ट्रैक सूट मिला नया।
तुम लोगों को ये जो पहने हो, वाह, ठंडी के लिए।
जी जी जी
अरे छोटे बच्चे लोग को क्या क्या मिलना चाहिए? तुम तो पढ़े हो हॉस्टल में शुरू से, तुमको पता होगा।
जी। सर इनको अभी ठंड है तो जैकेट भी मिलना चाहिए।
हाँ चप्पल वप्पल भी देते हैं क्या?
चप्पल नहीं जी।
चप्पल नहीं देते। चप्पल नहीं दिए ना? सरकार को चप्पल भी देना चाहिए।
स्कूल यूनिफॉर्म भी मिलना जूता जूता भी मिलना चाहिए।
स्कूल यूनिफॉर्म, जूता मिलना चाहिए। जूता मिला है क्या इन लोगों को?
जी।
वो पहले मिल रहा था सर, अब नहीं मिला है।
अब नहीं मिला। तो भैया दिखा दो कि जूता उता नहीं पहने। जूता मिलना चाहिए।
जी।
मिलता है जूता ना? आप लोग को मिलता है?
मिलता है सर। जी।
आप लोग को जूता मिलता है?
जी सरकारी में नहीं मिला है अभी।
अच्छा तो कौन दिया फिर?
अभी हम लोग खरीदते हैं खुद से।
अच्छा खुद से खरीदो, सरकार वाला नहीं मिला है ना?
नहीं मिला।
हम्म हम्म स्वेटर मिला आप लोग को?
कपड़ा देते हैं।
अच्छा यही वाला है क्या? और सबका? तुम्हारा स्वेटर कहाँ है बेटा?
धोया।
अच्छा धो भी दिए। ठंड में नहीं धोना है ना, ठंड में। आओ अंदर देखते हैं अंदर क्या व्यवस्था रहता है। तो ये पोटा केबिन है और इस पोटा केबिन में मैंने आपको बताया कि बांस की इस चटाई से जो है प्लाई के साथ इसको बनाया जाता है, ताकि उन इलाकों के लिए जिन इलाकों में माओवादियों के द्वारा भवनों को गिरा दिया गया था। तो ये पोटा केबिन है बस्तर के अंदरूनी इलाकों में, और केवल बस्तर में ही आपको इस तरह के पोटा केबिन नज़र आएंगे। आ, अच्छी बात यह है कि यहाँ पे लाइट है, हालांकि पंखा नहीं है, क्यों तो पंखा निकाल दिए।
पंखा था सर, निकाल दिए। जी, ये ठंड ज़्यादा लगा।
ठंड आता है तो निकाल देते हैं।
जी जी जी।
अच्छा, और गर्मी आता है तो इतना मेहनत क्यों करते हो, गर्मी में लगे रहने देना है ना।
तो डाल देते हैं।
तो ये सब बच्चों के बिस्तर इस तरह से रहते हैं जिसमें कि बच्चे जो है यहाँ आराम से सो सकें और पढ़ाई कर सकें।
जी।
और ये सारे बच्चे हैं, और हालांकि पूरे बच्चे नहीं हैं, कई बच्चे क्रिसमस की वजह से छुट्टियों में अपने घर चले गए हैं, है ना। बेटा आपका गांव कौन सा है?
रूपाल।
हम्म?
रूपाल।
उरुकपाल के हो?
जी।
अच्छा, ये उरुकपाल, काछीर रास, ये सब बहुत ज़्यादा नक्सल प्रभावित था कभी, है ना?
जी सर, वैसे बोलते हैं सर।
ऐसी बोलते हैं। आप तो खैर 2014 से हो, ज़्यादा नहीं जानते होगे।
जी जी।
आपका गांव कौन सा है?
बडरमा।
अच्छा, भडरी मऊ के हो?
जी।
क्या नाम है?
रितेश।
रितेश, कौन सी कक्षा में?
कक्षा चौथी।
कक्षा चौथी।
जी।
अच्छा लगता है यहाँ हॉस्टल में?
जी जी।
खाना वाना ठीक से मिल रहा है?
जी।
और पढ़ाने आते हैं कि नहीं गुरुजी लोग?
आते हैं।
हम्म, ए बी सी डी आता है पूरा?
जी। जी।
सुना दो जल्दी से।
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
बीच में कुछ भूलकाए तो नहीं? इतना स्पीड बोले, इतना स्पीड तो मेरे को भी नहीं आता अंग्रेजी। धीरे से तो ये नहीं, धीरे से नहीं, ये ये रितेश है और भडरी मऊ वो इलाका है, आपकी जानकारी में नहीं होगा, लेकिन मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि कोलेंग अगर नक्सलियों की राजधानी थी तो भडरी मऊ किसी समय में नक्सलियों की उपराजधानी थी। और उस गांव का एक बच्चा आज फर्राटे से A B C D A to Z बोल के सुना है, है ना? पहाड़ा भी आता है ना बेटा?
जी।
कहाँ से कहाँ तक का आता है? दस का आता है?
जी।
बीस का?
नहीं।
सोलह का?
नहीं आता सर।
सोलह का मेरे को भी नहीं आता, मेरे को भी दस ही का पहाड़ा आता है। अपन कौन सा पढ़ने में बहुत बड़े साइंटिस्ट हैं, लेकिन यह है कि ए बी सी डी आता है, ए बी सी डी आता है और फर्राटे से आता है। चप्पल कौन दिया बेटा?
कर दिया।
कौन?
मैं।
यहाँ तो यहाँ सब ठीक है?
जी।
अच्छा लगता है?
जी।
गुरु भैया बली दादा सब ध्यान रखते हैं?
जी।
दाल चावल खिलाते हैं?
खिलाते।
आज क्या क्या खाए? सुबह नाश्ता में क्या खाए थे?
पोहा।
हम्म, कौन तो अभी दलिया बता रहा था। ये सब बच्चे लोग को पढ़ाए हो क्या? मतलब ए बी सी डी के अलग ये भी पढ़ाते हो क्या कि क्या बोलना है कोई पूछने से?
नहीं सर।
तो कोई बच्चा अभी दलिया बोल रहा था वीडियो में।
ए, एक बार ऐसा हुआ सर।
सर ये मतलब जिला से आए तो नाश्ता खाते हो कैसे बोलने नहीं बोल दिए।
हाँ। हम्म। हाँ।
और नाश्ता ये लोग को मालूम भी नहीं है कि नाश्ता क्या चीज़ होता है।
हाँ।
ऐसी टाइप का किसको पौवा बोलेंगे किसको दलिया बोलते हैं ये लोगों को अच्छा मालूम भी नहीं है।
तो इन लोगों को बता दियो, कोई भी पूछे तो मुँह में पोहा या दलिया बोलना है।
जी ऐसा टाइप का।
अच्छा, खाओ चाहे नहीं खाओ, बताना है कि पोहा खाए या दलिया खाए।
नहीं नहीं खाते चाहिए सर।
लेकिन तुम आज बेटा पोहा खाए ना, कुछ बच्चे दलिया खाए, तुमको अलग से दे दिए क्या पोहा?
जी। नहीं नहीं।
हम्म? अच्छा, और दोपहर में क्या खाए खाना?
सब्ज़ी और
हम्म। हम्म? हाँ, मेरे को देख के बताओ, बली दादा के मुँह देख के। और सब्जी और?
खाना।
हम्म, खाना मतलब चावल। हम्म।
जी।
और
दाल।
दाल खाए?
जी।
दाल खाए ना?
जी।
ठीक है, चलो ठीक है। कुछ नहीं से कुछ सही, पहले से स्थितियां बेहतर है, हालांकि और बेहतर करने की आवश्यकता है। सरकार कोशिश कर रही है, लेकिन सरकार की कोशिशें तभी सफल होंगी जब धरती पे या ज़मीन पे या आखिरी आदमी उसे पूरी ईमानदारी से करे। अभी मैं जब यहाँ पे पहुँचा तब तस्वीरें तो मैंने नहीं ली, लेकिन बहुत सारी तस्वीरें आपत्तिजनक थीं। कुछ कर्मचारी इस स्थिति में थे जिनकी तस्वीरें दिखाने योग्य नहीं थी। और भ्रष्टाचार भी चरम पे है शिक्षा के नाम पे। एक अच्छी तस्वीर ये नज़र आई कि भटरी मऊ का एक बच्चा फर्राटे से ए टू जेड अंग्रेजी बोल ले रहा है, ए बी सी डी के जो अल्फ़ाबेट हैं, मतलब अंग्रेजी में नहीं बोल पा रहा है लेकिन ए बी सी डी बोल पा रहा है। चौदह अगस्त को जब माओवादी यहाँ लिखते थे कि कल पंद्रह अगस्त है और कल काला झंडा फहराना है, उस इलाके में शिक्षा ने इतनी सी दस्तक दे दी है कि बच्चे A B C D Z तक बोल पा रहे हैं। आने वाला समय और बेहतर होगा, लेकिन बलीराम जैसे दादा लोगों को और ईमानदारी से काम करना होगा। इन लोगों को काम करना होगा ये सोच के कि ये मेरे बस्तर का नहीं, मेरे घर का बेटा है, मेरा बच्चा, इसके लिए जो खाना बन रहा है वो मेरे अपने बच्चे को खिला रहा हूँ। और अपने बच्चे के लिए बाप जो है ना, बहुत जहमत और जिल्लत के साथ, पूरी शिद्दत के साथ किसी भी तरह परेशानियों को पार करके सामान लाता है। तो अगर इनके लिए मेन्यू कार्ड आप अपने अधीक्षक से पूछ लीजिएगा, पूछ लीजिएगा।
जी सर और ऐसा है सर कम से कम हम लोग जो खाना देते हैं उतना समय ना दो घंटा के लिए इसके माँ और बाप हम ही लोग हैं।
हाँ,
बाकी
अगर माँ और बाप हो तो आपको ये चिंता होती कि इनका मेन्यू कार्ड क्या है। बली दादा कैमरा देख के राजनीति वाला डायलॉग मत मारो, ये मैं बोल दिया तो उसको रिपीट मत करो, मैं बता रहा हूँ आपको।
जी। नहीं नहीं सर। नहीं, सही बता रहा हूँ सर मैं।
ये बात ज़रूर है कि आप एक बड़ी तपस्या कर रहे हैं कि छोटे बच्चों को खाना खिला रहे हैं, लेकिन ये बात है कि तपस्या में कुछ कमी है गुरु, नहीं तो आप 2014 से हैं, आपको पता होता कि आपके हॉस्टल का मेन्यू कार्ड क्या है, आपके छोटे छोटे बच्चों को खिलाना क्या है।
जी।
सरकार इनको खिलाने के लिए पैसा दे रही है, पर्याप्त दे रही है, कम तो नहीं दे रही है ना।
दे रही होगी। जी जी। अब मैं क्या जानता हूँ सर।
मतलब आपको लग, आपको अपने अधीक्षक से पूछना है, आप इनके माँ बाप हो, है ना।
जी जी जी।
मैं उम्मीद करूंगा कि आप और बेहतर इनके लिए करेंगे।
जी सर।
उम्मीद करूंगा कि ये बच्चे और आगे तक जाएं, क्योंकि अभी मुझे हमारे जो सहयोगी हैं संतोष, वो बता रहे थे कि भडरी मऊ के बच्चे एलएलबी और वकालत की पढ़ाई कर रहे हैं, साथ ही साथ अलग-अलग दिशाओं में जाने के लिए बड़ी उच्च स्तर की शिक्षा भी ग्रहण कर रहे हैं।
ये बच्चे जिनमें माओवादी कभी अपनी तस्वीर ढूंढा करते थे, ढूंढा करते थे कि कभी इनके हाथ में भरमार होगा और आगे चल के उसे फोर्टी सेवन में तब्दील किया जाएगा, वो आज शीश से कलम और कलम से आगे की रेखा खींचने को तैयार हो रहे हैं। बस्तर के हर इलाके इलाके की अलग अलग तस्वीर दिखाने की कोशिश करूंगा। वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा क्योंकि विधिवत होगा, और विधिवत तस्वीर अगर आपको बस्तर की देखनी हो और इस वीडियो को लगे कि बस्तर में शिक्षा की अलग जग चुकी है, इसे फैलाने के लिए आपको भी मदद करनी होगी। आपको ध्यान रखना होगा कि बच्चों को हर सप्ताह में अंडा, भोजन, पौष्टिक आहार मिल रहा है कि नहीं, या बस सरकार बस यूं ही पीठ ठोक रही है। बली दादा मन से काम कर रहे हैं नहीं, तो इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, Bastar Talkies को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।